Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं sambhar masala और paav bhaji masala. तो ये मसाला आज हम घर पर बनाएंगे, वो भी बहुत आसानी के साथ, बिल्कुल बाजार जैसा या फिर ये कहें बाजार से भी अच्छा और बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं हम हमारी आज की वीडियो। यहाँ पर मैंने लिए हैं दो बड़े चम्मच भरकर साबुत धनिए के, सात से आठ लिए हैं मैंने Kashmiri laal mirchi, एक चम्मच लिया है उड़द की दाल, एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच अरहर की दाल, आधा चम्मच राई है, आधा चम्मच methi daana है और आधा चम्मच Zeera लिया है। थोड़ी सी मैंने काली मिर्ची ली है यहाँ पर और बिल्कुल थोड़ा सा मैंने लिया है Hing का पाउडर और ये है kaddi patta. सबसे पहले तीनों दालों को भून लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चने की दाल डाल दी है, उड़द की दाल डाल रही हूँ अब मैं, और साथ में ही हम डाल देंगे अरहर की दाल। अब हम तीनों दालों को डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे। तीन से चार मिनट में ये दालें जो हैं वो हो जाएंगी। इनको अच्छे से भून लें। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं दालों को भूनते हुए और इनका कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस दाल को मैं प्लेट में निकाल लूँगी। अब हम उसी सेम पैन में धनिया डाल लेंगे और साथ में डाल देंगे राई, methi daana डाल लेंगे। अब इसमें Zeera डाल रहे हैं, अब काली मिर्ची डाल देंगे इसमें और इन सबको डालकर हम अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। जब इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तब ये हो जाएंगे। तो अब ये देखिए इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और इसमें से धुआं भी निकल रहा है। ये अच्छे से हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, उसी सेम प्लेट में इसे भी निकाल लेंगे। तो मैं इन मसालों को भी इसी प्लेट में निकाल देती हूँ। तो अब ये हमारा पैन जो है वो गर्म है और इसी में मैं डाल देती हूँ Kashmiri laal mirchi और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे kaddi patta और दोनों को डालकर साथ में ही भून लेंगे। तो अब मैं kaddi patta भी इसमें डाल रही हूँ और गैस को हम बंद कर देंगे क्योंकि हमारा पैन जो है वो गर्म है, तो हमें गैस को चलाने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसे ही लाल मिर्ची और kaddi patta ऐसे ही रोस्ट हो जाएंगे। तो इसको हिलाते रहिए। ये देखिए ये हो भी गए हैं और इसको एक मिनट के लिए और पका लें। तो अब ये kaddi patta और लाल मिर्ची हो गई है और इसको भी हम उसी मसाले वाली प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये मसाले हमारे हो गए हैं सारे। तो अब हम इनको ठंडा करेंगे। तो ये देखिए मसाले जो हैं वो बिल्कुल ठंडे हो गए हैं, ये देखिए। तो अब हम क्या करेंगे, इनको पीस लेंगे। तो पीसने के लिए मैंने यहाँ पर एक जार लिया है और इस जार में अब हम सारे मसाले डाल देंगे।
तो ये सारे मसाले जार में डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये हींग, आधा चम्मच हल्दी का, और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच चीनी का। और अब हम इसे बंद करके पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने मसाले को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और ये देखिए इसका कलर। तो ये sambhar masala हमारा तैयार है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो ठंडा होने के बाद हम इसे एक कंटेनर में डाल लेंगे और आप इसे कभी भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसे कंटेनर में डाल रही हूँ। आप इसे कभी भी यूज़ करें, दो चम्मच भरकर आप मसाला इसका सांभर में डाल सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी सांभर तैयार होगा इससे। Paav Bhaji Masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चार बड़े चम्मच भरकर साबुत धनिए के, सात से आठ ली है मैंने लाल मिर्ची, आधा चम्मच नमक का, एक चम्मच आमचूर पाउडर का, आधा चम्मच हल्दी पाउडर का, आधा चम्मच सौंफ का, दो चम्मच लिए हैं मैंने जीरे के। और यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसमें मैंने ली है दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी ली है और दस से बारह मैंने यहाँ पर लौंग लिए हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लिया है काला नमक, थोड़ी सी ली है काली मिर्ची और यहाँ पर मैंने दो तेज पत्ता लिए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम साबुत धनिए को और साथ ही में इसके जीरे को भून लेते हैं। इनको अच्छे से हम भूनेंगे। तो ये देखिए इनमें से धुआं निकल रहा है, it means ये अच्छे से हो गए हैं। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अब इसी सेम पैन में, ये पैन गरम है, इसमें मैं भून रही हूँ ये लाल मिर्ची, साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ सौंफ, काली मिर्ची, ये सारे जो हमने खड़े मसाले लिए थे वो डाल दूंगी मैं इसमें, और साथ में तेज पत्ता। और अब हम इन सबको भून लेंगे। इन सबको भी हम अच्छे से क्रंची करेंगे। इलायची को मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया था। तो ये सारे मसाले जो हैं ये अच्छे से हो गए हैं, तो इनको भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए अब इन मसालों को ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए ये मसाले जो हैं वो ठंडे हो गए हैं। तो अब हम इसे भी एक जार में डालकर पीस लेंगे। तो ये सारे मसाले जो हैं वो मैं इस जार में डाल दूंगी। तो ये सारे भुने हुए मसाले मैंने इस जार में डाल दिए हैं और अब मैं इसमें डाल रही हूँ अमचूर पाउडर, हल्दी, नमक और साथ में ही इसमें डाल देंगे काला नमक बिल्कुल थोड़ा सा। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे।
तो इन मसालों को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और ये देखिए इसका कलर लग रहा है ना एकदम मार्केट जैसा Paav Bhaji Masala. तो चलिए अब हम इसे भी ठंडा कर लेंगे। तो हमारा Paav Bhaji Masala भी एकदम तैयार है। तो चलिए अब इसे एक साफ कंटेनर में फिल कर लेते हैं। तो ये सारा मसाला मैं इसमें डाल दूंगी। तो ये हमारा Sambhar Masala और Paav Bhaji Masala एकदम तैयार है। आप इसे एक ड्राई कंटेनर में फिल करके एक महीने तक आराम से यूज़ कर सकते हैं और फ्रिज में रखकर इसे ज़्यादा देर तक यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.